दोस्तों नमस्कार राजस्तान के बजट पर आप सभी का हरदिक स्वागत है आओ गुरुदेव आओ बुलावा आया है जी आप सभी के बुलावे पर आप सभी के सामने हाजिर है नमस्कार मित्रों राजस्तान का बजट जो प्रस्तूत किया गया है राजस्तान के मुख्यमं विशे की बातों को लेकर हाजिर हुएं, उन हवाओं से भी जल्द सामना होगा जो आज कल हमारे खिलाप चल रही है, तो आप सभी मित्रों का स्वागत, बातचीत की शुरुआत करते हैं, और सबसे पहले देखे, ना पूछो मेरी मनजिल कहा है, अभी तो सफर का इरादा किय है, ना हारूंगा होसला उमर भर, यह मैंने किसी और से नहीं खुद से वादा किया है, आज की इस क्लास में सबसे पहले मैं कुछ आपको जो पूरी बातचीत है, वो समझा रहा हूँ, उसके बाद कुछ महतोपन सवाल जो है वो बजब के, वो आपके सामने रखूंगा, ज उससे संबंदित, जो बजब से संबंदित है, वो क्या है, चिरिंजीवी जो योजना है, चिरिंजीवी योजना में प्रती परिवार साला ना 5 लाक बीमा राशी को बढ़ा कर 10 लाक कर दिया गया है, यानि चिरिंजीवी योजना के तहट जो बीमा क्लेम दिया जाता था, जो बीमा दिया जाता था, अब उस बीमा रासी को 5 लाख रुपे के स्थान पर बढ़ा कर कितना कर दिया है, 10 लाख रुपे कर दिये गए है, मैं तुकुन सवाल है मेरे मित्रों, ये 10 लाख रुपे की रासी आपको याद करनी है, आगावी परिक्षों में सीधा सवाल आपसे पूछा जाएगा कि चिरिंजीवी योजना में प्रती परिवार सालाना 5 लाख रुपे के स्थान पर बढ़ा कर कितना कर दिया गया है, तो आपको जवाब देना है कि उसको 10 लाख रुपे कर दिया गया, और इसी चिरिंजीवी योजना के नाम से एक अन्य योजना, चिरिंजीवी मुखे मंत्री, चिरिंजीवी दुरगटना योजना भी फ्रू कर दी गया है, और उस दुरगटना योजना के तहर उसे दुरगटना योजना के तहर कितना बीमा कलेम दिया जाएगा तो पांच लाख रुपे कलेम उस बीमा योजना के तहर दिया जाएगा दुबारा सुन लीजिएगा एक बार फिर मैं जो बात आपको बता रहा हूं कि दुरगटना बीमा योजना जो है इस दुरगटना बीमा योजना के तैर greeting 5,000,000 रुपे जो है ये दिये जाएंगे बीमा क्रियम के रोपर और साधारन जो चिरिंजीवी योजना थी उसमें 5,000,000 रुपे के स्थान पर कितने कर दिये हैं दस लाग कर दिये गए हैं ये दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है एक तरक दुरगटना भीमा योजना है और एक तरक साधान चिलिंजी भी योजना है चलिए इसके बाद देखिए अगला क्या है अगला है सहरों में रोजगार सुनिश्चित करने के लिए इंद्रा इसमें तो पहले से योजना चल रही है जिसका नाम है मंद्रेगा योजना कौन सी मंद्रेगा योजना इस मंद्रेगा योजना को ही आगे क्या कर दिया जाएगा और विस्तारित किया जाएगा पलस इसके सासा सहरी छेत्रों में सहरी छेत्रों में अलग से क्या चलाया इंद्रा गांधी सहरी रोजगार योजना चलाए जाएगी इंद्रा गांधी सहरी रोजगार योजना सहरी रोजगार जो योजना है उस रोजगार योजना को क्या किया जाएगा चलाए जाएगा तो दो बाते हैं यहां पर कौन-कौन सी है पहली बात है घ्रामीन मंद्रेग जो कि मंद्रेगा योजना को ही आगे विस्तारीत किया जाएगा द्रामिन छेत्रों में इंद्रा गांधी शहरी रोजगार योजना जो है वो क्या की जाएगी इसके बाद नेक्ष्ट बात जो है वो क्या है जड़ा देखिए प्रदेश में प्रात्मी स्वास्ते केंद्रों चुए श्वास्ते केंद्रों के विकास एवों स्थापना के लिए 600 क्रोड रूपे का प्रावधान क्या है बजट ने किया गया यानि अब थोड़ा धिरिये रखेगा आगे बढ़ते जाएगे एक बार में थोड़ी समरी आपको बता देता हूं इसके बारे में बस राज के अस्पतालों में OPD और IPD जो पुरन तै क्या रहेगी निशुल्क करने की घोशना सरकार के द्वारा की गई है यानि OPD जो विवस्ता है और IPD जो विवस्ता है दोनों को मुख्यमंत्री जी ने क्या कर दिया है पुरन तै निशुल्क कर दिया गया है इसके बाद देखे बज़ट में पहला क्रसी बज़ट जो है वो राज्य का प्रस्तूत किया गया मुख्यमंत्री के द्वारा और मुख्यमंत्री ऐसे पहले मुख्यमंत्री हैं जिनके द्वारा तीन परकार के बज़ट जो है वो अभी प्रस्तूत किया थे हैं राजस्तान मे में इन्होंने पहला जेंडर बजट प्रस्तूत किया उसके बाद 2021-22 में इन्होंने राजय का पहला पेपरलेस बजट प्रस्तूत किया और 2022-23 में इन्होंने पहला क्रसी जो बजट है वो प्रस्तूत किया है तो पहली क्रसी बजट से क्रसी विकास के नए आयाम होंगे स्था सरकार की छूट जो है वो प्रदान की गई है 50 यूनिट जो है वो बिजनी निशुल्क दी जाएगी अगर लाबार्थी ने 100 यूनिट विधूत प्रती माहा उपभोग करने वाले अलब आए सहीत सभी 118 लाख गरेलू विधूत उपभोगता है यानि 100 यूनिट तक अगर खर प्रती यूनिट के इसाब से 3 रुपे क्या देने वाली है अनुदान देने वाली है दो रूपे प्रती यूनिट ise 600-300 के बीच में तीन रुपे का अनुदान और फिर दो रुपे का अनुदान किस-किस बिजली यूनिट पर कितना-कितना अनुदान बिजली में दिया जाएगा। इसके बाद चलिए आगे बात करते हैं। महिलाओं में कैंसर के निदान के लिए मोबाईल कैंसर डाइगनोस्टिक वेन जो है वो 50 रुपे 50 क्रोड रुपे की राशन से उसका प्रावधान किया गया है। यानि कैंसर जो है महिलाओं में भारत में सबसे ज़्यादा जो है वो स्तन कैंसर होता है और पुरूसों में जो है वो किस प्रकार का कैंसर होता है तो महिलाओं में जो कैंसर है इन महिलाओं के कैंसर के मोबाईल कैंसर डाइगनोस्टिक जो वेन है उसका प्रावधान राज चेतरों में महात्मा गांदी अंग्रेजी मेडियम स्कूल खोलने की घोशना सरकार के द्वारा की गई है यानि सरकार ने कहा है कि गाओं में और सहरी चेतरों में हम क्या करेंगे सहरों में भी कितने एक हजार और गाओं में भी क्या एक हजार हम क्या खोलेंगे मात्मा गांधी इंग्लिश मीडियम जो अंग्रेजी मात्यम स्कूल है वो अब खोले जाने प्रस्तावित किये गए हैं इनके दुआरा इस बजट में चलिए इसके बाद अगला प्रदेश में 3820 विध्यालों को सीनियर सेकेंडरी में कर्मोनित किया दैगा तो इसका सही जबाब आपका होगा रोबोटिक सरजरी जो है इसकी विवस्ता राजस्तान के किस SMS वहाँ पर इस परकार की विवस्ताओं को उपलग करवाया जाएगा चलिए इसके बाद यहाँ पर है शिक्सक बरती में 10,000 अंग्रेजी जो है उनके विशे के टीचर्स जो है यहाँ पर क्या किया जाएगे लगाये जाएगे तो ये भी 10,000 अंग्रेजी सिक्सक कैदर के अंग्रेजी माद्यम्स की स्कूलों को यहाँ पर क्या किया जाएगा ब्रती किया जाएगा इसके बाद रोजगार के उसर राजे के विभिन पदों में 50 लाख रुपे सावीत्री भाई वाचना ले ये अच्छा सवाल है परिक्षा के दृष्टी से जरा देखिएगा क्या है प्रतेग जिले में यहाँ पर प्रतेग जिला जरूर ध्यान रखेगा सवाल क्या 50 लाख रुपे की रासी से सावीत्री भाई फूले वाचना ले की स्थापना किये जाने की बजट में घोसना की गई है तो वो देगा आपको जिला स्तर पर क्या देगा जिला स्तर पर वो देगा संभाग स्तर पर संभाग स्तर पर इसके अलावा ओप्शन में आपको मिलेग राजे स्तर पर या ब्लोग स्तर पर राजे स्तर या क्या मिलेगा ब्लोग स्तर पर मिलेगा तो आपको ध्यान रखना है इन में से किस स्तर पर किया जाएगा जिला स्तर पर जो है वो सावितरी भाई फूले वाचनालियों की स्थापना की जाएगी ठीक है हाँ जी जरूर जेपुर और जोद्मिर में एक अतिरिक स्वास्ते विबाद की और से लगाए जाएंगे इंग्लिश मेडियम शिक्स कों के लिए अलग से केडर का निर्मान किया जाएगा सुद के लिए यूद अभियान किता है डाइरेक्ट ओफ फूड सेप्टी में दो सो ख़द्य सुरुक्षा अधिकारी लगाए जाएंगे जेलन मारक जोस्तीत है जेपुर का जेलन मारक जोस्तीत है वहाँ पर जितने भी इंस्टिटूट है उनको एजुकेस्टन हब एडियू हब के रूप में स्थापित किया जाएगा यानि एडियू हब के रूप में उनको क्या किया जाएगा बढ़ावा दिया जाएगा ऐसा का गया है जैलन मारक पर जितने भी सिक्षया के जो इंस्टिटूट स्थापित है उनको ऐसा किया जाएगा इसके बाद देखे अगली बात यहां पर है 32 नए और योगिक छेतरों की होगी स्थापना यानि नए और योगिक छेतर कितने स्थापित किये जाएंगे अलग- गया है और multi-story industrial complex भी क्या किया जाएंगे यहां पर बनाए जाएंगे चलिए next जड़ा देखेगा और क्या है राजमारक 1200 क्रोड रुपे की लागत से प्रदेश के 1000 किलोमेटर के राज्य मार्गों का यहां पर क्या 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 जाएगा डबल वे उनको बनाया जाएगा ठीक है राज्य के राजमारक जो है उनको क्या किया जाएगा डबल किया जाएगा यह भी हमें देखना है चलिए जो काम की बाते में सिर्फ वही रुक रहा हूँ और आपको वही चीज़े क्या करनी है याद करनी है यह बहुत अच्छी खबर है क्या है पैरा खिलाडियों क तो उच्छ तकनी की प्रसिक्षन प्रदान करने के लिए राज्य में कहां पर पैरा खेल अकेडमी की स्थापना की जाएगी तो आपको ध्यान रखना है यह की जाएगी जेपूर में जेपूर और कहां पर जोदपूर में दो जगे पैरा जोदपूर जो है यहां पर दो ज अगर पेरा खिलाडियों के लिए academy की स्थापना की जाएगी, ये दोनों सहर आपके लिए बहुत important है, तो यहां पर पहला क्या है, जेपुर है, दूसरा क्या है, जोधपुरे ये दोनों सहर ऐसे हैं जहां पेरा खिलाडियों के लिए, उछ तकनी की प्रव्षिक्षण परद ना की जाएगी वैसे sports college भी यहां खोला जाना प्रसावित है लेकिन लिखा राजस्थान state sports university कहां खोली जाएगी 15 क्रोड रुपे की लागत से यह सीदे सीदे सवाल आएगे आपके paper जे तो ध्यान रखना जोदपूर में खोली जाएगी 15 क्रोड रुपे की लागत से यहां पर राजस्थान state sports university कहां खोली जानी प्रसावित है तो जोदपूर में खोली जाएगी यह भी ध्यान रखना चलिए अगली बात करते हैं अगला क्या है इस साल जुलाई माहे में rate की परिक्षा यह परिक्षा का सवाल भी नहीं है जेपूर मेट्रो वाला important सवाल है यह दे फेज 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 के अलग-अलग दो काम किये जाएंगे एक आपका होगा फिर्स्ट सी और फिर्स्ट डी इस फिर्स्ट में क्या होगा फिर्स्ट सी और एक क्या होगा फिर्स्ट डी होगे यह दोनों कहां से कहां तक होंगे पहले तो यह सुनिए फर्स्ट सी जो है बड़ी चोपड से दिल्ली आगरा एने चाहिए ट्रांस्पोर्ट नगर तक होगा बड़ी चोपड से लेकर के बड़ी चोपड से लेकर के ट्रांस्पोर्ट नगर जो है अलवर दिल्ली वाला जो आगरा वाइपास है वांतर है ट्रांस्पोर्ट नगर जो यानि phase first का ही अगला चरण जो है वो कहां से है मान सरोवर से लेकर के ये first D है मान सरोवर से लेकर के 200 फिट बाइपास तक इसका निर्मान किया जाएगा कहां तक मान सरोवर से लेकर के मान सरोवर से मान सरोवर से लेकर के कहां पर 200 फिट तक इसका निर्मान किया जाएगा ये जगय का नाम है इसके बाद Phase 2 जो है मेट्रो Phase 2 वो भी ध्यांद रखना सीता पूरा से अमबा बाड़ी तक सीता पूरा से लेकर के अमबा बाड़ी का जो रस्ता है अमबा बाड़ी वहाँ तक भी काम किया चेस एगा DPR उसको खोला जाएगा तो ये phase 2 होगा phase first में ही दुबारा सुन लो first C और first D दोनों phase कहां से कहां तक हैं इसको जरूर ध्यान रखेगा चलिए अगली बात करते हैं अगला है समरिद किसान कुसाल प्रसी बजट में 50,000 किसानों को 20,000 जो है वो सिंचाई पाइपलाइन के लिए 100 क्रोड रुपे के अनुदान देने की बात जो है वो सरकार के द्वारा कही गई है क्या है 50,000 किसानों को 20,000 किलोमेटर सिंचाई पाइपलाइम के लिए 100 क्रोड का अनुदान सरकार जो है वो इस बात देने वाली है ठीक है जी हाँ जी अगला देखिये जरा क्या है आपके सामने समरिद किसान है इसमें 4,000 किसानों को 1705 क्रोड रुपे का अनुदान भी किसान और नुदान को दिया जाएगा सुखसं सिंचाई उझना के तहत है 2700 करोड रुपे ये अच्छा important सवाल है राजसान सुखसं सिंचाई मिसन शुरू होगा यानि 11 प्रकार के मिसन सुरू करने की बात करी गी है लिए यारा प्रकार के शुरू करते जिसमें एक है राजर्तसान सुक्सम सिद्धाई मिशन शुरू होगा जिसमें 2700 क्रोडार रूपए जो है जो है वो सरकार क्या करने वाली है खर्च करने वाली है और परदेश के 5 लाध किसान होंगे इसे लाभानवीत तो इससे लाभानवीत होने वाले किसानों को भी याद रखना लेकिन राशी जरूर याद रखना राजसान सुक्सम सिंचाई मिसं जो है उसमें 2700 क्रोड रुपे की राशी सरकार क्या करने वाली है खर्च करने वाली है चलिए आगे देखे प्रसासनिक सुदार को सुद्रियों सच्ची वाले और डिपीर बनाई जाएंगे ये दे सीदे आपको सवालों की और लेकर चलता हूं जहां पर हमें बातचित करनी है इस बारे में तो देखेगा सवाल सीदे सीदे हम रखते हैं पहले आपके सामने कुछ सवाल उस पर थोड़ा आप लोग देख लिजीगा कौन-कौन सी बातें जो है वो आपको यहां पर important देखन क्या है पहला सवाल बजट का नापके सामने रख रहा हूं अब जड़ा इन सवालों के भी आप लोग क्या करिए थोड़ा जवाब देने की कोशिश करिएगा पहले यह सवाल रहा आपता उसके बाद कुछ अन्य बातें जो है उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे और पूरी विस्तार से बात्चित करेंगे लेकिन पहले कुछ सवाल हो जाए ताकि कुछ लोगों को यह लगे कि हमारा पढ़ा हुआ है वो भी हमसे पूछा जा रहा है हमें जानकारी है उस बातों के यह देखीगा राजस्तान बजट के संदर्व में आपको बताना है इनमें से सत्य कथम क्या होगा दो अजार बारा तेरा राज्ये का पहला जेंडर बजट जो है वो क्या किया गया प्रस्तूत किया गया राज्ये का पहला जेंडर बजट जो जरा किये गए हैं तो अब जरा देखेगा 2012-13 में इन्होंने राज्य का पहला जिंडर बजट जो है वो क्या किया प्रस्तूत किया 2021-22 में इन्होंने पहला पेपर ले जो है वो बजट प्रस्तूत किया इसके बाद 2022-23 में इन्होंने पहला क्रसी जो बजट है वो पहला क्रसी बजट जो है वो प्रस्तूत किया इन में से कौन सा सत्ते कथन है आपको वो बताना था तो इसका सही कथन जो है वो क्या है आपका डी कथन है और ये तीनों किश के द्वारा प्रस्तूत किये गए असो गेलो जी के द्वारा ही प्रस्तूत किये गए ये बात इन्होंने आज ब प्रती वर्स कितने करोड़ की रासी जो है वो सरकार के द्वारा खर्च की जाएगी. देखे मैंने अब आपको बताये था एक सहरी चेतर है और एक क्या है ग्रामिन चेतर है. तो ग्रामिन चेतर में पहले से ही मनरेगा यौजना चनव रही है. मन रेगा योजना जिसमें पहले सो दिन का रोजगार दिया जाता था अब उसको बढ़ा कर 125 दिन का रोजगार कर दिया गया है सरकार के द्वारा अब आपको ये पूछा गया है कि सहरी चेतर के लिए सो दिवस के रोजगार के लिए कौन सी योजना सुरू की गई है तो इंद्रा गांदी सहरी रोजगार योजना की शुरुआत जो है वो सरकार के द्वारा अभी हाली में की गई है आप से सवाल ये पूछा गया है कि इस पर सरकार प्रतिवर्स कितनी रासी जो है वो खर्च करेगी तो ध्यान रखना इस पर सरकार 800 क्रोड रुपे की रासी जो है वो प्रतिवर्स क्या करने वाली है खर्च करने वाली है प्रतिवर्स 800 क्रोड रुपे की रासी सरकार के द्वारा इसमें क्या की जाएगी खर्च की जाएगी ठीक है हाँ जी LDC के बारे में क्या बताना LDC का पेपर होगा भईया और क्या है चलिए आपको ध्यान रखना है 800 क्रोड रुपे की रासी इसका क्या होगा सही जबाब होगा 500 क्रोड रुपे नहीं होगा गलत जबाब है 500 क्रोड रुपे चलिए अगली बात करते हैं अगला योजना के तहर्ट सो दिवस के रोजगार के स्थान पर कितने दिवस का रोजगार उपलब्द करवाया जाएगा तो मैंने अभी अभी बता है 125 दिवस का रोजगार जो है वो अब परदान किया जाएगा सो के स्थान पर कितना 125 दिस्ट का रोजगार जो है वो अब इसमें क्या किया जाना प्रस्तावित किया गया है 125 दिन का रोजगार इसमें अब सरकार के दोज़ा दिया जाएगा अगला सवाल देखेएगा क्या है यहाँ पर है बजट से समंदिक चरिंजीवी योजना के अंतरगत प्रती परिवार सालाना 5 अलाग रुपे की चिकिसा बिमा राशी को बढ़ा कर कितना कर दिया गया है जो आगामी वर्ष से लाञू होगी जो क्या होगी आगामी वर्ष से लाजू होगी पांच लाख रुपे के स्थान पर इसको बढ़ा कर सरकार ने 10 लाख रुपे कर दिया है 10 लाख रुपे लेकिन मैंने ये बताय था अभी आपको कि दुरगटना चिरिंजीवी योजना जो है उसमें दुरगटना बीमा को सामिल करने के लिए चिरिंजीवी दुरगटना बीमा योजना सुखी गी है चिरिंजीवी दुरगटना बीमा योजना जो है इसको सामिल किया गया है कि इसमें चिरिंजीवी योजना में तो अब इसका नाम कर दिया है चिरिंजीवी दुरगटना बीमा योजना जो है इसके तहत पांच लाख रुपे तक का दुरगटना बीमा दिया जाएगा थिक है? हाँ जी तो इसका सही जवाब क्या है? एस योजना के तहत अब 10 लाख रुपे की जो रासी है वो 10 लाख रुपे की रासी क्या की जाएगी? प्रदान की जाएगी चलिए अगले सवाल पर देखते हैं अगला सवाल क्या है जरा देखो भाया यह रहा यहां है राज्ये में केंद्रिये कोलेज कहां स्थापित किया जाएगा अभी यह गोशना की गई है कि राज्ये एक जगह जहां पर केंद्रिये कोलेज की स्थापना की जाएगी वो जगह क पूछा जा रहा है कि कैंद्र ये कोलेज कहाँ खोला जाएगा तो केंद्र ये कोलेज एक जगैं है जोदपूर में तारा नगर में बजट में क्या प्रस्तावित क्या गया है तो यहां आयुर्वेद महावित्याले खोला जाएगा इसके अलावा तारा नगर में खेल स्टेडियम खोला जाएगा एक क्या बनाया जाएगा खेल स्टेडियम जो है वो भी क्या क्या जाएगा यहां पर बनाया ज चलिए अगली बात करते हैं अगला सवाल जरा देखेगा क्या है पालनहार योजना से मिलने वाली रासी को पंदरा सो रुपे से बढ़ा कर कितनी कर दी गई है इस बज़र में देखो पालनहार योजना आप क्युस्टन के इसाब से याद करोगे तो ही परिक्षा की बात सही क अगली बात करते हैं अगला सवाल भी आपके सामने क्या है जरा देखो कितनी रासी से EWS विकास कोस का गठन किया जाएगा EWS 22 को 10% अलग से आरक्षन दिया गया है उसके विकास के लिए अलग से विकास कोस का गठन किया जाएगा और EWS विकास कोस का गठन कितनी रासी से किया जाएगा तो सो क्रोण रुपे की रासी से EWS विकास कोस का क्या किया जाना है गठन किया जाना है ये भी देख लीजेगा सो क्रोण रुपे की रासी से EWS विकास कोस का गठन किया जाना प्रस्तावित किया गया है इसी बजट के अंतरगत ठीक है हाँ जी चलिए अगला सवाल दिरा देखो क्या है बाबा आमते दिव्यांग अस्पताल कहां खोला जाएगा दिव्यांगों के लिए बाबा साहब आमते अस्पताल कहां खोला जाएगा यह आप से पूचा है दो सवाल है एक दिव्यांग अस्पताल कहां खोला जाएगा अगर ये पूछे तो इसका जवाब आपको ये देना है कि भईया ये कहां खोला जाएगा दिव्यांग अस्पताल आपका बाबा साहब आमते दिव्यांग अस्पताल कहां खोला जाएगा और एक ध्यान रखना नेतरहिन विकास संस्थान नेतरहिन विकास संस्थान विकास सं अंस्तान तो खोली जाएगी जोदपूर के अंतरगर कहां पर जोदपूर में ने तरहीं विकास तनस्तान खोली जाएगी और बाबा साहम आम्टे जो अस्पताल है वो जेपूर में खोला जाना प्रस्तावीत किया गया तो आप सब लोग एकदम सही जवाब दे रहे हैं अगली बात करते हैं अगला सवाल क्या है जड़ा देखिएगा बाजरी का सेंटर ओफ एक्सिलेंसी कहां शुरू किया जाना प्रस्तावीत क्या गया इसी बजट में सारी बजट से समधित बाते हैं मैंने बजट का नाम नहीं लगा रखा है तो आप खुदी समझ जाएगा य जैसलमेर में जोदपूर में तो बाजरी का सेंटर ओफ एक्सिलेंसी इन में से कहां पर स्थापित किया जाएगा तो इसका सही जवाब जो है वो आप लोगों पाता है कि जोदपूर होगा सही ठीक है बाजरी का कहां पर होगा जोदपूर में सेंटर ओफ एक्सिलेंसी की स साथना की जाएगी चलिए इसके बाद अगला सावाल ज़रा देखेगा क्या है बागड टूरिस्ट सर्कीट कहां विक्सित क्या दाएगा पिछले बजट में कुछ टूरिस्ट सर्कीट थे गोडवार सर्कीट है सेखावाटी सर्कीट है यह पिछले बजट में था इस बार ए इस सर्कित के अंतरगत ध्यान रखना मेरे दोस्तों यहां पर ढूमरपुड और बांसवाड़ा के जैसे मानगट धाम है क्या है आपका मानगट धाम है जैसे आपका बेडे स्वर है इसके अलावा आपका गलिया कोट है क्या है यहां गलिया कोट है गलिया कोट के अलावा वाला है घोटिया अंबा मंदिर है क्या है घोटिया अंबा मंदिर आपके बजट में जिन जिन नामों का उलेक कर रखा है प्रसिद प्रियटन स्तलों के नाम लिख रखें आगामी परिक्षाओं में उन प्रियटन स्तलों पर निशित सवाल आएंगे आप ध्यान रख लीजि जिस सर्कित का नाम क्या होगा बागट ट्यूरिज सर्कित होगा अब ट्यूरिज से जोड़ी दो तिन बातें और बता जो ता हूँ एक है परियटन विकास कोस का गठन किया जाएगा परियटन विकास कोस जो है वो गठित किया जाएगा और यह है परियटन विकास कोस का गठ प्रियाटन विकास को जो है वो बनेगा ये 500 क्रोड रुपे पहले 20-21 में इसकी गोशना हुई बाद में 21-22 में 500 क्रोड रुपे दिये गए अग इसे बढ़ा कर इतना कर दिया एक हजार क्रोड कर दिया गया इसके अलावा 500 प्रियाटन मित्रों की भरती की जाएगी 500 प्रिय इसके सासाथ एक हो है adventure tourism promotion scheme सुरू किया जाएगी advantage क्या कि जाएगी tourist इयूरी इयूरिस्ट प्र्मोशन स्कीम क्या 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 जाएगा advantage या नी साहसिक काम करने वाले लोगों के लिए किसके लिए सहासिक जो खेल का प्रदर्शन करते हैं या सहासिक प्रदर्शनियों जो करते हैं उनके लिए एडवेंटेजर ट्यूनिस्ट प्रमोशन स्किम जो है उसको क्या किया जाएगा शुरू किया जाएगा चलिए हाँ जी आप जा सकते हो भरती में आप क्यों नहीं जा सकते भरतिश सब लोगों की होगी कितनी रासी की लागत से प्रियटकों के लिए ये इनटीग्रेतिड बूकिंग एप और पॉर्टल विक्शित किया जाएगा यानि एक प्रियटन विकास के द्जारा ही क्या किया जाएगा यहां पर एक integrated booking app है और portal जो है उसका विकास किया जाएगा लेकिन उसको कितनी रासी से विक्सित किया जाएगा 5 क्रोड रुपे की रासी से, 100 क्रोड रुपे की रासी से, 500 क्रोड रुपे की रासी से या 50 क्रोड रुपे की रासी से कितने क्रोड रुपे की रास्ती से क्या किया दाएगा यहाँ पर Integrated Booking App और Portal विक्सित क्या दाना प्रस्तावित क्या गया तो देखो भईया 10 क्रोड रुपे Portal मेर एप मेर इन सब में लगने वाले हैं तो Integrated Booking App जो है इसको क्या किया दाएगा विक्सित क्या दाएगा Integrated Booking App और Portal 10 क्रोड रुपे की रास्ती से विक्सित क्या दाएगा किस से संबंदित है परियतन से संबंदित है यह किस से संबंदित है परियतन से संबंदित है चलिए अगली बात करते हैं तो 10 क्रोड है जादा नहीं है अगला एक अज़ार करोर की लागत से 383 वरक किलोमेटर छेतरपर में पेट्रो केमिकल इन्वेस्टमेंट रिजन कहां बनने जा रहा है और ये दो बाते एक साथ आ गई है ज्यान रखना एक अज़ार करोर रुपे की लागत लगेगी इसमें कितने एक अज़ार करोर रुपे की लागत से 383 किलोमेटर छेतरपर में पेट्रो केमिकल इन्वेस्टमेंट रिजन कहां बनाया जाएगा पेट्रो केमिकल इन्वेस्टमेंट रिजन जो है ये कहां बनकर तयार होगा इसमें से ज़रा देखो हाँ जी सीतापुरा जेपूर में पचबदरा जेसरमेर में यहाँ सांगानेर जेपूर में या मंदोर जेपूर में कहां पर बनकर ये वाला तयार होने वाला है तो बताइए यहां investment reason की बात हो रही है कौन सा petrochemical investment reason जो है वो सीता पुरा जेकुर में नहीं है पच्च बद्रा जेसलमेर जो है यहां पर यह क्या होगा बनकर तयार होने वाला पच्च बद्रा जेसलमेर में यह है बनकर क्या होगा तयार एकजार करोण उपे की रासी इसमें क्या है लगने वाली है एकजार करोण उपे की रासी से 383 वरत किलोमेटर छेतरफल में petrochemical investment जो reason है यह reason बनकर क्या होगा तयार होगा अगला सवाल State Road Safety Institute कहां खोला जाएगा State Road Safety Institute इन में से कहां खोला जाना है जरा बताइए तो इन सवालों के माध्यम से आपको पता चलेगा कि कौन सी चीजें आपको याद है और कौन सी चीजें याद नहीं है तो जादा से जादा एक बार पूरी कहानी समझ लेजिएगा बजट की उसके बाद सवाल जादा से जादा पढ़ने की कोशिश तरो तब यह सारी चीजें आपको याद रहेगी चलेए State Road Safety Institute कहां खोला जाएगा HCM रीपा जेपुर में नाल विकानेर में अजमेर में निमराना अलवर में तो यह बाई साथ HCM रीपा जो है यहाँ पर जेपुर में State Road Safety Institute खोला जाएगा यानि सडक से होने वाली जो दुरगटनाएं है सडक दुरगटनाओं के बारे में सडक दुरगटना जो है उन दुरगटनाओं को क्या करना एक तो कम करना सडक दुरगटनाओं को क्या करना भया कम करना कम करना और क्या करना इसके अलावा सडक दुरगटना के प्रती लोगों में जाग रुपता पैदा करना इसके लिए काम करेगा कौन सा State Road Safety Institute और यह कहां खोला जाएगा HCM रीपा के अंदरगत इसको क्या किया जाना है खोला जाना प्रस्थावित किया गया चलिए अगली बाद देखेगा अगला सवाल है माइक्रो इरिगेशन के लिए सेंटर ओफ एक्सिलेंसी किस स्थापना यहां पर की जानी है तो यह सेंटर ओफ एक्सिलेंसी कहां पर होगा माइक्रो इरिगेशन के लिए यानि सुक्षम सिंचाई जो योजनाई है हमारी उस सुक्षम सिंचाई योजनाओं के लिए सेंटर ओफ एक्सिलेंसी किस स्थापित किये जाएंगे रजे स्तरपर, जिला स्तरपर, संभाग स्तरपर यानि ग्लोग स्तरपर इन में से कौन से स्तरपर इनको खोला जाना प्रसावित क्या गया है तो Micro Irrigation Center of Excellence जो है वो संभाग स्तरपर क्या किया जाएंगे खोले जाएंगे संभाग सर पर Center for Excellence जो है इनको क्या किया जाना है स्थापित किया जाना सरकार के द्वारा घुशित किया गया है चलिए इसके बाद बात करते हैं अगले पॉइंट पर अगला पॉइंट है इंद्रा गांधी रसोई योजना के तहट इंद्रा रसोई की संख्या दो सो अठावन से बढ़ा कर कितनी कर दी गई है अब जड़ा बताईए यानि इंद्रा रसोई योजना के तहट जो रसोईया है उनकी संख्या पहले कितनी थी तीन सो अठावन है ये दो सो अठावन रसोयों से बढ़ा कर कितनी कर दी गई है अब रसोयों की संख्या सरकार ने यह है आपको बताना है और पहले भी आपको पता होगा इंद्रा रसोय उजना तो खुब फैमस उजना रही है राजस्थान के हर पेपर में आई है इसके अलावा इसकी पहले 20 रुपे लागत आती थी उस 20 रुपे में सरकार से 12 और 8 रुपे लेती थी लेकिन सरकार ने अब इसमें 5 रुपे क्या कर दियें बढ़ा दियें तो अब इसकी टोटल लागत जो है वो 17 और 8 आपका कितना हो गया 25 रुपे होगी ये अब लागत होगी लागत कितनी होगी अब ये लागत अब आएगी कितनी 25 रुपे की लागत होगी जिसमें सरकार ने अनुदान 5 रुपे का बढ़ा दिया है और यह क्या था पहले था तो अब रसोयों की संख्या बढ़ा कर 358 से सरकार ने कितनी कर दिया है यह है आपसे मैंने पूछा है सरकार ने 1000 रसोय करने का फैसला कर लिया है सरकार ने क्या किया है 358 रसोयों के स्थान पर अब इस परकार की 1000 रसोय जो है वो सरकार बनाने वाली है चलिए सरकार सीधा कोई काम नहीं करेगी मेरे मित्रों ये ज्यान रख लेना 500 नहीं है रहे भईया 358 से लेकर कितनी कर दी है 1000 कर दी गई है तो यहां सीधा कोई काम नहीं करेगी सरकार को जहां आए होगी वही काम सरकार करने वाली है इन 1000 रसोयों के स्थान पर डारेक किसी को रोजगार मिलता तो कितना अच्छा होता लेकिन इन में होगा भरष्टाचार चलिए अगली बात करते हैं अपने काम की बात क्या है निमन मेंसे कौन से मिशन को सुरू करने की घोशना बजट में की गई है बजट में 11 परकार के मिशन सुरू करने की घोशना की गई है बजट में क्या किया गई है 11 परकार के विभिल मिशन शुरू किये जाएंगे इनको बजट में घोशना की गई है सरकार के द्वारा, राजस्तान Organic Forming Mission, मुख्य मंतरी जेविक खेती Mission, जेविक खेती Mission, राजस्तान फसल सुरुख्षा Mission, ये टिन महत्तों Mission हैं, इनको सरकार शुरू करना चाह रही है, और ऐसे 11 परकार के Mission सरकार ने शुरू करने की गोशना किया है राजसान और गेनिक फॉर्मिंग जेविक खेती फसल सुर्क्षा सुक्सम सिंचाई इस प्रकार की बहुत सारे अगला सवाल जरा देखेगा kya है अगला है राजे में नया डेंटल कोलेज कहा खोला जाएगा जरा हो जोदपूर यहां पर जोदपूर जो है इस जोदपूर में क्या किया जाएगा नया dental college खोला जाएगा देखो एक तो है central college एक तो क्या है केंद्रिये college जो है यानि central college जो है केंद्रिये college एक तो केंद्रिये college केंद्रिये college कहां खोला जाएगा याद कर लो जोदपूर में खोला जाएगा dental college कहां खोला जाएगा dental college भी जोदपूर में खोला जाएगा इसके अलावा नेत्रहीन विकास संस्थान ये भी कहां खोली जाएगी ये भी भाईया आपके जोदपूर में खोली जाएगी तो ये तीनों बातें जो है वो जोदपूर से रिलेटेड है और जोदपूर के बारे में इन तीनों बातों को आप आप धंग से क्या करिएगा या करिएगा चलिए इसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या है एक लाग किसानों को सोलर पंप है तो कितना प्रतिसत सरकार अनुदान देगी यह जड़ा देखो एक लाग किसानों को जो सोलर पंप देती है सरकार इस सोलर पंप के लिए सरकार जो है वो कितनी अंदान रासी अब देने वाली है 40 परतिसत 50 परतिसत 60 परतिसत अरे देख लेंगे 14 नमबर को वापस देख लेंगे कोई दिक्कत नहीं है 14 नमबर सवाल क्या था मेरे इसाफ से यह था Micro Irrigation जो है वो वाला आपता था Micro Irrigation के लिए Center of Excellence की स्थापना संभाग स्थर पर की जाएगी वो मैंने देख लिया है ठीक है सुभास खिलेरी विश्णोईश्डी यह संभाग स्थर पर है आप इसके बारे में दिश्चिंत रहे एक जिला स्थर पर आप जो कहरें मुझ जिला स्थर पर अलग आएगा सवाल उस पर भी बात क करेंगे एक लाग किसानों को सोलर पंप है तो कितना प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा वो बताना है आपको जरा देखेगा यहां पर क्या है कितना प्रतिशत अनुदान जो है वो सरकार इसको देने वाली है जरा यह बताईए आप तो बस कितना प्रतिशत अनुदान ज कि चालिसी देना हुगा तो ये है जो साथ है यह क्या है आपका अनुदान है यह सरकार देगी तो इसका मतलब यह अनुदान है, साथ इसका सही जवाब है, चलिए, नेक्स सवाल ज़रा देखिएगा क्या है, जेपुर मेटरो फेज टू नहीं है, ये फेज फस्ट का विश्थार कहां से कहां तक किया जाएगा, ये आप से पूछा है, तो फेज फस्ट अगर आया है, टू का जवाब अगर ये तब तो ध्यान रखना कहां से, अमबा बारी से लेकर के, जो सागानिर वाला इलाका है, वहां तक है, फेज फस्ट है, और फेज फस्ट में भी दो है, फेज फस्ट में भी दो C और क्या है, फस्ट D है, ये दो है, इनको ध्यान रखना है, फेज फस्ट C और फस्ट D, इ नहीं ओप्सन की साथ से भी देखे तो भी आपको पता चल जाएगा कि फर्स्ट सी और फर्स्ट डी है और हलांकि इसके आगे की बात भी की गई है जो फेज टू है फेज टू है उस फेज टू की भी बारे में बात की गिया लेकिन वो कहां से कहां तक होगा तो यह मैंने बता चलिए इसके बाद बात करते हैं अगले सवाल पर अगला सवाल क्या है राजस्तान सुक्सम सिंचाई मिशन के लिए कितनी रासी खर्च की जाएगी राजस्तान में सुक्सम सिंचाई एक मिशन चलाया जाएगा उसके तहट कितनी रासी जो है वो सरकार इसमें खर्च करने वाली है तो अभी अभी आपको इसी क्लास में मैं ने बताया था राजस्तान सुक्सम सिंचाई मेशन के लिए स्थरकार जो है वो 27 क्रोल रुपे की राशी क्या करने वाली है खर्च करने वाली है चलिए इसके बाद में कुछ और बाते जो इसके संधर्व में है वह मैं आपको और मुख्य मुख्य बातें जो हैं पॉइंट जो हैं वो और बताता हूँ बजट के संधर्ब में जो important बाते हैं उन बातों को और आपके सामने रखते हैं 20 सवाल मैंने कराएं बाकी सारे सवाल रोजाना सुभे की जो current affairs के आपकी class होगी उस सुभे की current affairs के class में अब जड़ा देखिएगा अगे क्या है अगला यहां लिखा गया है कि भाईया 2012-13 में राज्य का पहला जेंडर बजट प्रस्तूत किया गया और 2021-22 में राज्य का पहला पेपरलेस बजट प्रस्तूत किया गया और 22-23 में राज्य का पहला क्रसी जो बजट है वो मुख्य मंत्री के द्वारा क्या किया गया प्रस्तूत किया गया next point क्या है जड़ा देखो इसके बाद सहरी और ग्रामिन मैंने दोनों बात आपको बता दी है कि सहरी छेत्रों में रोजगार के लिए इंद्रा गांदी सहरी रोजगार योदना शुरू की जाएगी जिसके तैर 100 दिन का रोजगार दिया जाएगा प्रतिवर्स 800 क्रोड रूपे की रासी इस पर क्या की जाएगी खर्च की जाएगी ये बात भी आपको मैंने बता दी है चलिए नेक्स ज़रा देखेगा और क्या है और है आपके सामने ग्रामिल छेतरों में महात्मा गाली नरे पर की जाएगी इसके अलावा देखो कुछ बाते में और लिखकर आपको बता रहा हूं वो भी जरा धान से शुन लीजेगा एक क्या किया जाएगा करमचारी जो है इनको जिन करमचारियों ने अपनी जनवरी 2004 के बाद के जो करमचारी है उनको भी क्या मिलने वाली है अब RISF नाम के एक नए बलका कठन किया जाएगा यानि ओद्योगित जो छेतर है उनकी शुरुक्षा के लिए जैसे CISF के इंदर सरकार का एक संख्ण ने ग्रहम बंतराले के अदिन आता है वैसे ही राजस्तान सरकार में भी ग्रहम बंतराले के अदिन एक नया संख्ण RISF इस इंदरा गांधी मात्रित्व पोशन योजना इस पोशन योजना में क्या होगा भाईया पहले प्रोजेक्ट के तोर पर इस योजना को 2020-2021 में चलाया गया था उस समय यह है उदेपूर राजस्तान के उदेपूर प्रताफगड दुंगरपूर बास्वाड़ा जो छेतर है यहां पर इसको क्या किया गया था चलाया गया था और एक इसमें 12 सामिल था जिसके अंतरगत 6,000 रुपे की रासी प्रदान की जाती है दूसरी संतान के पैदा होने पर अब यह है योजना पूरे राजस्तान में क्या की जाएगी लाबू की जाएगी तो इसे क्या किया जा प्लस इसके अलावा भी कोई और बात है क्या एक ध्यान रखना चबड़ा जो थर्मल पावर प्लांट है कहां पर एक चबड़ा बारा में चबड़ा तापिये विदूत ग्रह जो है यहां पर क्या किया जाएगा एक दो 660 और 660 मेगावोट की 660 मेगावोट की क्या की जाएगी यहां पर अल्टरा सूपर क्रिटिकल यूनिट स्थापिक की जाएगी अल्टरा अल्टरा सूपर क्रिटिकल सूपर क्रिटिकल जो इकाया है वो क्या की जाएगी स्थापिक की जाएगी कितनी की जाएगी तो यहां पर 800 मेगावोट की कितने की 800 मेगावोट की एक अल्टा सूपर क्रिटिकल युनिट की क्या की जाएगी स्थापना की जाएगी एक युनिट जो है वो 800 मेगावोट की यहां पर क्या की जाएगी स्थापित की जाएगी यह भी आपको देख लेना है चलिए इसके बाद और कौन सी बात यहां पर स्थापित की जाएगी वो भ पर ये होगा भया स्वाई माधवपूर में, स्वाई माधवपूर, स्वाई माधवपूर जहां रन्थमबोर जाने को अला रस्ता है, उस रन्थमबोर वाले रस्ते पर राजीव गांदी सेंटरल पारक की क्या की जाएगी, स्थापित की जाएगी, राजे में खेल इंस्टि प्रस्थापित क्या जाएगा बोटनिकल गार्डन कहां प्रस्थापित क्या जाएगा ये जड़ा सुनो एक तो बनेगा जोदपूर में एक बनेगा आपके कोटा में एक बनेगा भरतपूर में भरतपूर में इसके अलावा एक बनेगा आपका बीकानेर में बीकानेर में एक बनेगा उदेपूर में उदेपूर में एक बनेगा अज्दमेर में अज्दमेर में और ये किसकी तरज पर बनाये जाएंगे ये है विश्वे वानी की उध्यान जो स्तित है जालाना डूंगरी में उसकी तरज पर विश्वे वानी की उध्यान वानी की उध्यान की तरज पर बनाया जाएगा जो कि कहां पर स्थित है यह स्थित है जालाना डूंगरी में जालाना डूंगरी जो है इस जालाना डूंगरी के अंतरगत क्या किया जाएगा स्थापित किया जाएगा यहाँ पर देखेगा इसके अलावा E-WASE जो कच्रा है यानि E-WASE जो है E-WASE E-WASE disposal policy बनाई जाएगी disposal disposal policy यानि नीटी बनाई जाएगी यानि E-WASE जो है उस E-WASE के dispose करने के लिए अलग से क्या की जाएगी नीटी बनाई जाएगी, मुबाइल विधायकों को मिलेंगे, वो भी एपल के मिलेंगे, एपल के मुबाइल फॉन्स विधायकों को देने वाले हैं कौन? गेलोट साथ, इवेस्ट डिस्पोजल पोलीशी जो है, डिस्पोजल पोलीशी ये बनाई जाएगी, और इसी के तहट जेपुर में, इवेस्ट जो रिसाइक्लिंग पारक बनाए जाएगा, इसी के तहट क्या किया जाएगा, जेपुर में, जेपुर में, सोरी इवेस्ट इवेस्ट रिसाइक्लिंग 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 पारक जो है वो क्या किया जाएगा स्थापित किया जाएगा जेपुर में E-West Recycling पारक जो है वो क्या किया जाएगा स्थापित किया जाएगा E-West Disposer Police दी सरकार लेकर आनी आ लिए उसके तहट E-West Recycling पारक कहा स्थापित किया जाएगा जेपुर में इसको स्थापित किया जाएगा इसके अलावा उन्त सरक्षन और विकास निती लेकर आने वाली है इसके अलावा मेरे मित्रों मुख्य मंत्री दूग्द उत्पादक शंभल योजना जो है संभल योजना इस संभल योजना के तहर सरकार क्या करती है पिछली बार प्रती लिटर दो रुपे का अनुदान सरकार ने दिया था प्रती लिटर प्रती लिटर जो है वो सरकार ने दो रुपे का अंदान दिया था इस बार सरकार ने वो दो रुपे के स्थान पर रासी को बढ़ा कर पांच रुपे प्रती लिटर कर दिया है ठीक है पंच बदरा जेसल मेर में नहीं बाड मेर में सर हाँ जी पंच बदरा बाड मेर में है जेसल मेर में नहीं है तो चलिए अब बात करते हैं और आगे और क्या क्या किया गया है सामबर जील मैनेजमेंट प्रोजेक्ट लाया जाएगा सरकार के द्वारा सांबर जील मैनेजमेंट यहाँ पर क्या है सांबर जील सांबर जील के लिए क्या किया जाएगा मैनेजमेंट प्रोजेक्ट बनाए जाएगा सांबर जील मैनेजमेंट मैनेजमेंट प्रोजेक्ट जो है वो क्या किया जाएगा प्रोजेक्ट सरकार के द्वारा लाया जाएगा इसके अलावा captive animal sponsorship scheme लेकर आने वाली है इस scheme के तहट क्या होगा कोई भी वेक्ति अगर किसी भी जन्तु वाले में जाकर किसी भी जीव जन्तु को गोध लेता है तो उसका वो खर्चा वहन कर पाएगा इस प्रकार की बात जो है वो इसके संधर्ब में की गई है तो यहाँ पर सांबर जील management project जो है वो सरकार के द्वारा चलाएग जाएगा और captive animal sponsorship scheme जो है वो भी सरकार जो है वो लेकर आने वाली है तो यह सारी बाते होने के बाद देखें आगे कुछ और बाते हैं क्या यहाँ है अगले वरसे चिरिंजीवी योजना के अंतरगत प्रती परिवार सालाना पांच लाख रुपे चिकिसा विमारासी को बढ़ा कर दस के अलावा मेरे मित्रों CISF की तरज पर राजस्थान ओध्योगिक सुरुख्याबल की स्थापना की जाएगी राजस्थान में क्या किया जाएगा जो CISF है उसकी तरज पर ओध्योगिक सुरुख्याबल की स्थापना की जाएगी राजस्थान में भी यानि मैंने बताय थ में दो हजार कर्वियों की भरती होगी होगी कब ये भगवान जाने लेकिन होगी चलिए अगला है अठारा जीलों में नर्सिंग महाविध्याल है और हजार में कुप स्वास्ते के अंदर खोले जाने की गोशना की गिए सरकार के द्वारा सो क्रोर की लागत से EWS विकास को उसका गठन किया जाएगा ठीक है चलिए नेक्स्ट अगला है आपके सामने पालन हार योजना के बारे में मैंने बता दिया पैंसन रासी जो है वो पंदरा सो रुपे से बढ़ा कर कितनी कर दी गए पंदरा सो के स्थान कर कितनी कर दी गए प माबा साथ आमटे अस्पताल कहां खोला जाएगा तो जेपुर में बाबा साथ आमटे अस्पताल जो है वो खोला जाएगा इसके अलावा पूरे प्रदैस में लागू होरे इंदरा मातरित्व योजना प्रसूता को योजना में 6,000 रुपे दिये जाते हैं यह मैंने बता पर बनेगा तो मैंने बताया स्वाई मादोपूर में बनेगा स्वाई मादोपूर जो है स्वाई मादोपूर में यहां यह बनकर क्या होगा तयार होगा चलिए नेक्स जड़ा देखेगा उदेपूर और कोटा में नए विकास प्राधिकरन जो है इनकी स्थाफना की जाएग अगले साल सहरी और ग्राविन चेत्रों में एक एक हजार जो है वो नए मात्मागार्दी इंगलिस मीडियम स्कूल खोले जाएंगे ये सब बाते मैंने आपको बता दिये इंद्रा रसोई योजना में 358 से बढ़ा कर एक हजार किया जाएगा सरकार घर से काम करने के लिए उनको नोकरी देने वाली है 20,000 मैलाओं को ठीक है ऐसा भी आप लोग देख सकते है इसके बाद है संभाग मुख्यालों पर माइक्रो अभी जो एक मेरा मित्र कह रहा था उसको देख लो ये मैंने बताई थी तोड़ी देर पहले बात कि भाया जो है वो राजस्थान में शुरू किया जाएगा इसके अलावा जोदपूर में बादरे का सेंटर ओफ एक्सिलेंसी जो है इसकी स्थापना की जाएगी चलिए इसके बाद अगला देखिए जेपूर में हCM रीपा यहां पर क्या किया जाएगा स्टेट रोड सेफटी इं राजस्थान में कहां खोला जाएगा HCM रीपा में खोला जाएगा वो कहां पर है तो जेपूर में है पच्च बदरा यह बाद मेर में भाई कहीं अगर जेसर में लिखाओ आ गया तो उसको काड़ दीजेगा यह कहां पर है बाद मेर में है यहां पर 383 वर्ट किलोमेटर मे पेट्रो केमिकल इन्वेस्टमेंट रीजन बनेगा जिसके विकास के लिए एक अजार क्रो रुपे की रासी जो है वो सरकार क्या करने वाली है खर्च करने वाली है चलिए नेक्स दरा दीखेगा मुख्य मंत्री डिजिटल सेवा योजना शुरू की जाएगी इसमें 33 साल की इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ स्मार्ट फॉन दिये जाएंगे देखो एपल के फॉन विदायकों को दिये जाएंगे स्मार्ट फॉन महिलाओं को दिये जाएंगे और महिला मुख्या को दिये जाएंगे वो भी किसको महिला मुख्या को और वो भी कितने साल तर तीन साल की internet connectivity भी उसमें प्रदान की जाएगी तीन साल की मैलाओं को तो तालिग जानी चाहिए कि भाई आपने गरे mobile आना रो है और वो भी smart phone internet भी मा आवगो यावगो ठीक है ये सब उसको देखना है चलिए next जड़ा देखो बांसवाड़ा और दुमरपूर में बागड़ टुरिस्ट सरकित जो है उसका विकास किया जाएगा बागड टुरिस्ट सरकित दुमरपूर और बांसवाड़ा में विक्सित किया जाना है हर जिले में एक साइबर ठाना खोला जाएगा अगला अब सवाल आ चुके हैं जो की सवाल मैंने आपको सारे करा दिये बहुत सारी बातें मैंने पढ़ा भी दिये और बहुत सारी बातें अभी भी बच गई है ठीक है हाँ जी तो अब मेरे मित्रों कुछ और बातें जो भी बच गई है वो सुभे की करंट अफेर्ज की क्लास में सवालों के साथ हम कवर करेंगे पलस इसके साथ तो आपकी जो उकोनोमिक सर्फे का बी रिव्यू आ चुका है economic survey आ चुकिए उस पर बहुत अच्छी class आप लोगों के सामने हम रखेंगे और लगातार economic survey के बारे में हम लोग बाचित करते रहेंगे तो आप सभी मित्रों का आज की class दे जुड़ने के लिए एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद है बज़ट को एक बार फिर सरसरी निगाओं से पढ़ लीजेगा ये 20-25 क्यूसन आपके सामने जो मैंने रखें इनको देख लीजेगा और अन्या सवाल भी सुभे की class में आपके सामने राजस्तान बज़ट से रिलेटेड लाते रहेंगे उन सब पर भी आप निगाहें बने रखिएगा तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कल फिर वापस मिलते हैं सुभे की class में तब तक have a nice day तो अब सुभ रात्री के साथ आपस विदा लेते हैं तब तक आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जे हिंद